विशेश बिना जिम, एक सरसाई जो और डाइटिंग के यूंग घटाएं अपना वजन, हफते भर में ही दिख जाएगा असर मोटापा हमारे जीवन की समस्याओं में से एक है मोटापा इसलिए बुरा नहीं है क्योंकि इससे आपकी परसिनालेटी खराब हो जाती है बल्कि इसलिए क्योंकि ये आपकी सेहत के लिए काफी वानिकारक है मोटापे के कारण आप कई तरह की बीमारियों का शिकार हो सकते है सांस फूलना, मदमे जैसी बीमारियों से आप मोटापे के कारण जल्दी ग्रसिट हो सकते है बलन प्रेशर का बढ़ना, ज्यादा पसीना आना ये सब मोटापा के कारण होता है हाला कि मोटा कोई जान मूज कर नहीं होता मगर हमारा खान पान, लाइपस्टाइल, हमारी दिन चर्या सेहत पर काफी हद तक असर डालती है भागती हुई जिन्दगी में हर किसी से आगे निकलने की होड में हम अपना अच्छे से ख्याल नहीं रख पाते हैं सुबै को जल्दी में ब्रेक फासना करना, बाहर से लंच करना और रात को काम के कारण ज्यादा समय तक जागना ये सब कारण मोटापे का बुलावा देते हैं मगर बावजूद इन सब के पतला होने के लिए लोग क्या क्या नहीं करते हैं जिम जाते हैं, अपनी डाइट पर कंट्रोल करते हैं, अपना फेवरेट खाना तक खाना छोड़ देते हैं वजन घटाने के लिए कठोर मेहनत के साथ लोग खूब पैसा भी खर्च करते हैं मगर फिर भी मोटा पैसे चुटकारा पाना एक टेड़ी खीर जैसा काम है मोटा पैसे क्या कनेक्शन है? खड़े रहने से बन होती है कैलोरेट शोद की माने तो एक सरसाइट की तरह ही एक जगेख खड़े रहने से भी हम अपने वजन को कम कर सकते हैं दिन में करीब 6 घंटे तक खड़े रहने से बाड़ी फैट को कम किया जा सकता है शोद करताओं के अनसार बैठे रहने की बढ़ायक खड़े रहने पर प्रती मिनट व्यक्ति की बढ़ी से 0.15 कैलोरी की खपत होती है हर वक्त बैठे रहने से मोटा पा बढ़ता है खास और पर पेट की चरबी बढ़ जाती है क्या कहती है रिसर्च? एक रिसर्च रिपोर्ट का दावा है कि इस उपाये से 140 पाउंड तकरीवन 64 की ग्राम का व्यक्ति दिन भर में 54 कैलोरीज बंद कर सकता है और यदि हम इस प्रक्रिया को अपनी दिन चर्या में शामिल कर लें और इसे जारी रखा जाये तो तेजी से वजन घटाया जा सकता है लेकिन शोद करताओं का कहना है कि इस दोरान डाइट में किसी भी तरह का इजाफा नहीं होना चाहिए यानि आपको संतुले ताहार ही खाना है अ왜रो प 많은 आपको संतुलेंशाओ उती है